आज से लेकर पूरे दस दिन तक व्रिशब राशी के लोग गणपती के कृपपा पाने के लिए कैसे करें उनकी पूजा, क्या करें गणेश जी को अर्पित, किस चीज से करें लंबू दरकाबे शेख, पंडिज बतागे आज बिशब राशी के जातकों को चाहिए कि स्री गणेश की उपास्तनां से पहले आप लोग बिशब राशी के जो जातक हैं पानी में दही मिला करके खुद आप अस्तनान कीजिए आज से लेकर के गणपती विसर्जन के दिन तक हर रोज भगवान गणेश का आपको कच्चे दूद से अविश्यक करना चाहिए जो भी मूर्ती आपने रखी है चाहे पारत के गणेश हैं आपके पास चाहे सफटी के गणेश हैं चाहे सफेद आग के गणेश आपने रखे हैं या मिट्टी की ही गणेश मूर्ती आपने रखी है आपको चाहिए कि कच्चे दूस्से भगवान गणेश का आप अविशेक करें मिश्री सक्कर और नारियल से बने हुए लड़ूं का आप भोग लगाएं आंगनी कम हो तो गणेश जी को केसर का तिलब आप घिस करके जरूर लगाएं ओम गंग गणपताय नमहा इस बीज मंत्र का आप यथा संभव इन दस दिनों तक जब करें गणपती को दुरवांकूर दूब भास का अगला हिस्सा दुरवांकूर और मोतिचूर के लड़ू का भोग लगाएं अगर आपकी सामर्थ है तो आप सहस्त्रार्चन भी करें गणेश जी के 1008 नामों की एक नामावली है जिसे गणेश सहस्त्रार्चन कहते हैं उससे आप गणेश जी का सहस्त्रार्चन करें श्री लक्षमी के चित्र के सामने सुद्ध घी का दीपक जलाएं निश्चित रूप से गणेश की पूजा से मा महालक्षमी भी प्रसंद होगी और रीड रोग दरिद्रता को दूर करेंगी